फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे one side off shoulder blouse. इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर, 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर हमें लाइनिंग 1 मीटर लेनी है और मेन फैब्रिक हमें यहाँ पर 80 सेंटीमीटर लेना है। मार्किंग जो है उसकी हम पेपर पर करेंगे। blouse की टोटल लेंथ हमें 14 इंच रखनी है। 1 इंच इसमें प्लस किया है मार्जिन के लिए, 15 इंच लिया है। और यहाँ पर हमें शोल्डर का हाफ लेना है 7 इंच, आर्मोल लेना है 6.5 इंच। इस तरह से स्ट्रेट मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमें चेस्ट की मार्किंग करनी है तो चेस्ट है हमारा 34 इंच, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच। फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। और यहाँ से हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लिया है टक्स के लिए। 1 इंच से आर्मोल के साइड गोलाई देनी है। अब यहाँ पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे तो 3.5 इंच पर हमें मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट लेना है हमें 10 इंच पर। 10 इंच पर हमने ले लिया। इस तरह से लाइन को ड्रॉ करना है। और देखिए अब Off Shoulder बना रहे हैं तो यहाँ से हमें 1.5 इंच पर मार्किंग करनी है और इस तरीके से प्रिंसेस कट का शेप देना है। डार्क कर लेना है इसे। और अब देखिए यहाँ पर हमें 1 इंच पर शोल्डर को डाउन करना है। इस तरह से लाइन को ड्रॉ करेंगे। अब देखिए यहाँ से हमें 1 इंच पर मार्किंग करनी है। ये हम Off Shoulder के लिए कर रहे हैं। नेक की जो लेंथ है वो हम यहाँ पर रखेंगे 5 इंच। आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हो उसे, लेकिन आप ज़्यादा ज़्यादा ना कीजिएगा। 5.5 इंच तक आप इसे रख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से डार्क कर लिया हमने। यहाँ पर देखिए गैप आ रहा है 2 इंच, तो 2 इंच पर हमें इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है। देखिए इस मार्किंग को इस तरीके से मिला देना है। अब देखिए यहाँ से हमें थोड़ा सा तिरछे में लेना है तो 0.7 इंच पर हमने मार्किंग की और इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है। बिल्कुल सीधा नहीं रखना है हमें। अब देखिए यहाँ पर इसे कट करेंगे।
देखिए जो प्रिंसेस कट का पार्ट है, अब यहाँ से हमें वन साइड Off Shoulder बनाना है तो यहाँ से हमें इस तरीके से लाइन को ड्रॉ करना है और एक साइड के पार्ट को हमें कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से तो हमने इसे कट कर लिया है। अब जो प्रिंसेस कट था उसकी मार्किंग हमने टक्स की मार्किंग जो वीड्थ होती है उसकी नहीं की थी, तो अब हम यहाँ पे करेंगे। तो एक साइड से हमें हाफ इंच लेना है, दूसरे साइड से हमें वन इंच लेना है। लेंथ में हम इसे टू इंच लेंगे। यहाँ पर इन दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें शेप देना है। ये देखिए इस तरीके से लाइनिंग फैब्रिक पर कट करेंगे। तो देखिए इस तरह से फोर फोल्ड फैब्रिक रख लिया। इस तरीके से हमने इसकी मार्किंग कर ली है। और जो प्रिंसेस कट का पार्ट था उसकी हमें कट नहीं किया है अभी, क्योंकि हमें बैक पार्ट भी सेम इसी तरीके से कट करना था। ये देखिए इसे हमने कट कर लिया। तो ये हमारे दो पीस कट हो गए हैं। अब इन दोनों को साथ में रखते हुए हमें वन साइड का जो शोल्डर है उसे कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से कट कर लिया। तो इसे अब हमें कट कर लेना है, क्योंकि बैक पार्ट भी हमने यहाँ पे कट कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से। अब जो फ्रंट पार्ट है उसको हम कट करेंगे, तो इसे रखते हुए हमें यहाँ से एज it is marking करनी है और यहाँ से भी हम इस तरह से शेप देते हुए कट करेंगे। ये देखिए कट हमने यहाँ पे कर लिया इसे। और अब जो बैक पार्ट है उसकी यहाँ पे देखिए हमें चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच, 2 इंच प्लस करना मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे 7 इंच, 2 इंच लेंगे मार्जिन के लिए, 1 इंच लेना है टक्स के लिए। इसे हम यहाँ से कट करेंगे। तो देखिए इसे हमने लाइनिंग फैब्रिक पर भी कट कर लिया है। तो आपको देखकर कट करना है कि आपको Off Shoulder कहाँ बनाना है और यहाँ पर हमें किस तरीके से कट करना होगा। स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहले हम इस पार्ट को स्टिच करेंगे। तो जो मेन फैब्रिक है उसे रॉन्ग साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे।
दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया और इस पार्ट को भी लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया है। अब देखिए जो प्रिंसेस कट के पार्ट थे वो हमें स्टिच करना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए, नीचे के साइड पट्टी लगानी है। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच हम पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और कर लेना है। ये देखिए तो फ्रंट पार्ट कंप्लीट हो गया है। बैक पार्ट को हमने लाइनिंग के साथ स्टिच कर लिया। बैक टक्स लगाएंगे। इसके जो हुक है वो हम साइड में रखेंगे। टक्स की जो लेंथ है वो हमने फोर इंच रखी है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड भी टक्स लगा लेना है और नीचे के साइड भी इसमें पट्टी लगाएंगे जैसे कि हमने फ्रंट में लगाई थी। तो देखिए पट्टी को लगाकर कंप्लीट कर लिया। शोल्डर को स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो देखिए इस तरीके से हमने मार्किंग कर ली है इसकी। और अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे वन इंच पर। ये देखिए थोड़ा थोड़ा हमें यहाँ पे बढ़ाते जाना है वन पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पे हम टू इंच लेंगे तो यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंच फिर थ्री इंच लेना है और यहाँ पे मैंने थ्री पॉइंट फाइव इंच तक इसे रखा है। इस तरीके से मार्किंग को डार्क कर लिया है। यहाँ से हमें इस तरह से लेना है, इसे कट करेंगे। ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे थोड़ा, तो थोड़ा तिरछे में हमें इसे स्टिच करना है ताकि इधर से उठे ना। और यहाँ पर मैंने इसे लाइनिंग के साथ पेस्ट कर लिया है और मेन फैब्रिक भी हमने इसका कट कर लिया है। ये देखिए अब मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखेंगे तो जो सेंटर है इसका वहाँ से हमें इसे थोड़ा सा तिरछे में कट कर लेना है स्टिच करके। और अब इसे हमें रखना है तो सेंटर पर ही आना चाहिए ये जो जॉइंट है हमारा। और इस तरह से हम इसे स्टिच करेंगे। साइड से हमें इसे स्टिच करते जाना है।
एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे और यहाँ पे जो गोलाई है वहाँ पर हमें कट लगा लेना है। पलट लेना है इसे और आयरन कर लेना है अच्छे से। ये देखिए हमने इसे पलट लिया। यहाँ से हम इसे स्टिच करेंगे। ये देखिए कट कर लिया हमने इसे और अब यहाँ पर हमें इसे लगाना है। तो जो हमारा शोल्डर है वहाँ से हमें, जो हमने इसको ज्वाइन किया था वहाँ से हमें इस तरह से रखेंगे और इसे हमें रॉन्ग साइड पर लगाते हुए स्टिच करना है। इस तरीके से पूरे ही राउंड पर इसे स्टिच करेंगे। कट लगा लेना है। इसके ऊपर से हमने एक स्टिच कर लिया, तो जो लाइनिंग फैब्रिक है उसके ऊपर से हमें स्टिच करना है और इसको इस तरह से पलटते हुए हमें इस पर एक बार आयरन कर लेना है। तो देखिए अच्छे से फिनिशिंग के साथ बैठ गया है। और अब जो इसका आर्मोल है वो हम कंप्लीट करेंगे। तो क्रॉस में हमने पट्टी कट की है, इस तरह से लगाएंगे। ये देखिए जहाँ पे कॉर्नर है वहाँ पे हमें कट लगा लेना है, पूरे में ही हम कट लगाएंगे। और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। कट लगा लेना है कॉर्नर के साइड पर और पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। इसी तरीके से दूसरा आर्मोल भी हमें स्टिच करना है। तो देखिए आर्मोल को कंप्लीट कर लिया। यहाँ पर हम फिटिंग लगाएंगे तो एक साइड से हमारे हुक आएंगे, तो जिस भी साइड आपको हुक लगाने हैं वहाँ से आप ओपन ही रहने दीजिएगा। साइड से स्टिच कर लिया, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया है। और अब यहाँ से हमें एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है।
और अब यहाँ पे हम फिटिंग लगाएंगे। तो सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। फोर्थ पार्ट है हमारा 8.5 इंच और यहाँ से हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच। एक साइड से ही स्टिच करेंगे, फिटिंग लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हमें हुक लगाने हैं, तो मैं इसमें पूरे में ही हुक लगाऊंगी। अगर आप चाहें तो उसे 2 इंच तक स्टिच कर लीजिए ऊपर की साइड, आर्मोल की साइड पर, और फिर आप यहाँ पे आई की पट्टी लगा सकते हैं। पर मैं यहाँ पर इसमें पूरे में ही आपको हुक लगाना बताऊंगी। कई बार क्या होता है कि लोगों को पहनने में दिक्कत होती है कि कैसे पहने, तो आप इस तरह से जब आपका स्लीवलेस blouse हो तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, आई हुक लगा सकते हैं। देखिए ये पट्टी ली है मैंने 4 इंच की, विड्थ में ये 4 इंच लिया है और इसे 3 साइड से हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरीके से साइड से स्टिच करना है। तो देखिए स्टिच कर लिया। अब ये पट्टी थोड़ी सी बड़ी हो रही है तो हमें इसे एक्स्ट्रा लेते हुए कट करना है और इसे अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अंदर की साइड फोल्ड कर दिया, इसे हमें स्टिच कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर हम फोल्ड करेंगे इसको साइड से। ये देखिए तो हमने आई की पट्टी लगा ली है और जो आई की पट्टी है वो हमें बैक साइड पर लगानी है। तो देखिए इसे कंप्लीट कर लिया हमने। अब यहाँ पर मैंने 9 इंच की एक पट्टी ली है और विड्थ में इसे पौने तीन इंच लिया है, 2.75 इंच लिया है और इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है, पलट लेना है इसे। तो देखिए पलट लिया हमने इसे और ये हम दूसरे साइड पर लगाएंगे। ये देखिए यहाँ पर जो शोल्डर है वहाँ पर हमने इसे लगाया है। और दूसरे साइड भी फोल्ड कर लेना है, इसे स्टिच कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे लगा लिया है हमने। तो फ्रेंड्स हमारे designer blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाले वाले।